Students, आज के इस वीडियो में हम अठारहवीं सदी के मध्य में यूरोप में अभिजात वर्ग और किसानों की क्या स्थिति थी, इसके वर्णन को देखेंगे। ये क्वेश्चन आपका इतिहास का काफ़ी important question है और ये टेंथ एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। तो चलिए देखते हैं। इसके उत्तर को हम लिखेंगे, अभिजात वर्ग और कृषक वर्ग की स्थिति इस प्रकार थी। पहले हम अभिजात वर्ग का वर्णन करेंगे, उसके बाद हम किसान वर्ग का वर्णन करेंगे। तो अभिजात वर्ग का जो फर्स्ट पॉइंट है वो है सामाजिक और राजनीतिक रूप से महाद्वीप पर जमींदार अभिजात वर्ग प्रमुख वर्ग था। ठीक है, सामाजिक और राजनीतिक रूप से क्या था, उस समय महाद्वीप पर जो जमींदार अभिजात वर्ग था वो प्रमुख एक वंश माना जाता था। दूसरा पॉइंट, वे जीवन में एक सामान्य तरीके से एकजुट थे, जैसे कि बड़ी संपत्ति और शहरों के बड़े घरों का मालिक होना, कूटनीति और उच्च समाज में फ्रांसीसी भाषा का उपयोग करना। ठीक है, वे जीवन में एक सामान्य तरीके से एकजुट थे, जैसे बड़ी बड़ी जो संपत्ति होती थी वो अभिजात वर्ग के पास थी, शहर में बड़े बड़े घर का मालिक होते थे वे लोग, और कूटनीति और समाज में उच्च समाज में क्या होता था, वे लोग फ्रांसीसी भाषा का उपयोग करते थे। इसका जो तीसरा पॉइंट है वो है वे एक दूसरे के साथ विवाह के बंधन में भी बंधे हुए थे। इस प्रकार अभिजात वर्ग शक्तिशाली था, लेकिन वे अल्पमत में थे। ठीक है, इस तरह से क्या होता, अभिजात वर्ग था तो लेकिन ये काफ़ी शक्तिशाली था, लेकिन इनकी जो संख्या थी वो बहुत कम थी। अब हम देखेंगे किसान वर्ग। किसान वर्ग का जो फर्स्ट पॉइंट है यह है अधिकांश आबादी किसान थी। ठीक है, अधिकांश जो आबादी थी वो किसान वर्ग में शामिल था, क्योंकि अभिजात वर्ग कुछ ही अभिजात वर्ग में शामिल थे और जबकि किसान वर्ग सबसे अधिक था उस समय। दूसरा पॉइंट, पश्चिम में अधिकांश भूमि पर किराएदारों और छोटे मालिकों द्वारा खेती की जाती थी। ठीक है, जो अभिजात वर्ग के पास जो ज़मीन थी वह अधिकांश ज़मीन क्या होता था, किराएदारों द्वारा और छोटे मालिकों के द्वारा खेती की जाती थी। तीसरा, पूर्वी और मध्य यूरोप में बड़ी बड़ी जागीरें थी जिन पर कृषि दासों द्वारा खेती की जाती थी। पूर्वी और मध्य यूरोप में जो बड़ी बड़ी जागीरें थी उन पर कृषि दास दासियों द्वारा किया जाता था। ठीक है, जो किसान वर्ग के लोग थे वही लोग खेती बाड़ी का काम करते थे। तो इस तरह से हमने इस क्वेश्चन में अठारहवीं शताब्दी में समाज में राज शासक वर्ग यानी अभिजात वर्ग और आपका किसान वर्ग के वर्णन को देखा। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं ये आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। धन्यवाद।